नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख युद्ध के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि कौन सा युद्ध किस वर्ष हुआ था और उस युद्ध का परिणाम क्या हुआ था और वो जो युद्ध हुआ था वो किस किस शासक के बीच में हुआ था। तो वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है दोस्तों, लास्ट तक देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आप देख रहे हैं दोस्तों, एक तरफ लिखा हुआ है युद्ध का नाम, दूसरी तरफ है वर्ष, तीसरी तरफ है परिणाम। तो परिणाम में आपके लिए दो चीज़ों का ध्यान रखना होगा। एक तो इसमें आपके लिए मिलेगा कि ये जो युद्ध हुआ था वो किसके बीच हुआ था और वो युद्ध कौन जीता था। तो यहाँ पर आपके चार्ट क्लियर होने वाले हैं युद्ध से संबंधित। नंबर वन, कौन सा युद्ध था, कब लड़ा गया, वो युद्ध कौन जीता और वो जो युद्ध हुआ था वो किस किस के बीच में हुआ था। तो नंबर वन ले लेते हैं दोस्तों। नंबर वन है हमारा तराइन का पहला युद्ध। तो तराइन का पहला युद्ध हुआ था दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, जो कि पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हरा के जीता था। तो इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी के लिए हराया था। तो दोस्तों ये जो युद्ध हुआ था वो किसके बीच हुआ था? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में। नेक्स्ट आता है हमारा तराइन का दूसरा युद्ध। तो दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हराया और उसके ठीक एक साल बाद तराइन का दूसरा युद्ध हुआ ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, जिसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था। तो जो पहला युद्ध हुआ था उसमें पृथ्वीराज चौहान जीते थे ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, और जो दूसरा युद्ध हुआ था तराइन का उसमें मोहम्मद गौरी जीता था और पृथ्वीराज चौहान हारे थे। ये हुआ था उन्नीस सौ बान सॉरी ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा नंबर तीन, चंदवार का युद्ध। तो चंदवार का युद्ध हुआ था दोस्तों ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। तो इस युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया था। तो मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में ये युद्ध हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी ने जयचंद के लिए हराया था। नेक्स्ट आता है दोस्तों चार नंबर पे पानीपत की पहली लड़ाई। तो पानीपत की जो पहली लड़ाई हुई थी वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, जो कि पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी और इस लड़ाई में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया था। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा पांच नंबर पे खानवा का युद्ध। तो जो खानवा का युद्ध है दोस्तों वो हुआ था पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। इस युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को हराया था। तो ये युद्ध हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच, जिसमें राणा सांगा के लिए बाबर ने पराजित किया था।
नंबर सिक्स पे आता है दोस्तों चौसा का युद्ध। तो चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। ये युद्ध हुआ था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। तो इस युद्ध में शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। नेक्स्ट आता है हमारा सात नंबर पे कन्नौज का युद्ध। तो कन्नौज का युद्ध दोस्तों जो हुआ था वो हुआ था 1540 ईस्वी में और ये युद्ध हुआ था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। तो इस युद्ध में भी शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। मतलब चौसा का युद्ध और कन्नौज का युद्ध दोनों ही शेरशाह और हुमायूं के बीच में हुए थे। और जो चौसा का युद्ध हुआ था वो पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुआ था और कन्नौज का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। ये दोनों ही युद्ध में शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया था। नेक्स्ट आता है दोस्तों नंबर आठ पे पानीपत की दूसरी लड़ाई। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। सन पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पानीपत की हुई थी दूसरी लड़ाई। इस युद्ध में अकबर ने हेमू को हराया था। तो ये युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि अकबर ने हेमू को हराया था। आप इतना तो सभी समझदार हैं कि जहाँ पर लिखा हुआ है कि अकबर ने हेमू को हराया था या शेरशाह ने हुमायूं को हराया था, तो ये युद्ध किसके बीच में हुआ? अकबर और हेमू के बीच में, जिसमें हेमू को पराजय मिली और अकबर के लिए विजय श्री प्राप्त हुई। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई, जिसमें अकबर ने हेमू को हरा दिया था। नेक्स्ट आता है नौ नंबर पे हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे। ये युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में लड़ा गया था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच। इस युद्ध में अकबर ने महाराणा प्रताप के लिए हराया था। तो ये अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में युद्ध हुआ था, जिस युद्ध में महाराणा प्रताप के लिए पराजय मिली थी और अकबर के लिए विजय प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों दस नंबर पे। दस नंबर पे है प्लासी का युद्ध। तो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था। ये युद्ध जो हुआ था प्लासी का सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था और अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के बीच में ये युद्ध हुआ था। तो इस युद्ध में अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला के लिए हरा दिया था। नेक्स्ट आता है ग्यारह नंबर पे पानीपत की तीसरी लड़ाई। तो पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी सन सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। इसमें अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। तो ये जो युद्ध हुआ था वो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था। इस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों के लिए हरा दिया था। और हमारा ये नेक्स्ट आता है दोस्तों बक्सर का युद्ध। तो बक्सर का युद्ध जो हुआ था वो हुआ था सन सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। इस युद्ध में अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया था। तो ये जो दोस्तों युद्ध था इसमें अंग्रेजों अंग्रेजों ने मीर कासिम के लिए हरा दिया था। तो अंग्रेजों और मीर कासिम के बीच में जो युद्ध हुआ था बक्सर का, ये लड़ा गया था सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में।
तो दोस्तों, इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you for watching. तब तक के लिए नमस्कार।